अरे बॉस मुझे एक चीज बताओगे, हम लोगों ने इतनी सारी व्हेल्स का शिकार क्यों किया है? ये तो इलीगल है, अगर पुलिस को पता चल गया तो हम वैसे भी क्रिमिनल्स हैं, हमें तो और मारेंगे। और एक चीज मुझे बताओ, इन व्हेल्स को मार के क्या ही मिलने वाला है?
तुम दोनों नमूनों चुप हो जाओ। तुम दोनों को कुछ पता होता है या नहीं? तुम लोगों को पता है इन वेल्स के अंदर दिमाग होता है और उस दिमाग के आजू बाजू में जो सीरम होता है वो इतना खतरनाक है कि वो इंसानों को बहुत इंटेलिजेंट बना देता है और उस सीरम की प्राइस मार्केट में मिलियन डॉलर्स में है। तो इसीलिए आज से हमारी गैंग चोरी चकारी छोड़ के इन गॉड वेल्स को मारेगी। ओए काम हो गया क्या? सीरम निकल गया?
तुम थोड़ी देर के लिए रुकोगे? मैं यहाँ पे सीरम निकाल रहा हूँ, लेकिन ये वेल भी किसी काम की नहीं है। मैंने तुम्हें क्या कहा, जितनी सारी वेल्स मार सको उतनी मारो।
तो ये क्या है? ये तो बहुत सारी वेल्स है, इनमें तुम्हें सीरम नहीं मिला?
नहीं, मुझे सीरम नहीं मिला। मैंने तुम्हें क्या कहा था, जिसकी एज मरने वाली होगी उन्हीं के पास वो सीरम होता है। ये लोग तो जवान है, तुम जवान वेल्स को क्यों मार रहे हो?
<laughs> बॉस थोड़ी पढ़े लिखे हैं, अनपढ़ गंवार है, उनको क्या पता कौन जवान है और कौन बूढ़ा है।
तुमने कुछ कहा?
Sorry boss.
तो अब क्या करें, कैसे हमें वो सीरम मिलेगा? कुछ भी करके हमें सीरम चाहिए।
अगर तुम्हें सीरम इतना ही इम्पोर्टेंट है तो मैं तुम्हें एक राज की बात बताता हूँ, ध्यान से सुनो। मैंने लॉस सैंटोस के लैब में बहुत दिन काम किया था, लेकिन उसके बाद मेरी शिफ्टिंग एक समंदर के रिसर्च लैब में हुई थी। वहाँ पे मैंने क्या देखा था पता है? एक MEGALODON. और मैं गारंटी के साथ कहता हूँ, MEGALODON के अंदर इतना सारा सीरम होगा कि तुम अमीर बन जाओगे, लाखों मिलियन डॉलर छापोगे। लेकिन एक दिक्कत है, MEGALODON का शिकार करना इम्पॉसिबल है।
तुम चिंता मत करना, ये जो मेगलोड्रियन वोगलोड्रियन है ये इतनी ही रहती है ना, तो मैं इनको खत्म करूंगा और यहाँ पे लेके आऊंगा। बॉयज चलो चलते हैं।
लेकिन याद रखना, मेगलोडियंस समंदर के बाहर नहीं आनी चाहिए, वो समंदर के बहुत गहराई में रहती है। अगर तुमने गलती से भी उनकी झुंड को एलकारा और वो गुस्सा हो गई तो मेरे हिसाब से वो समंदर के कोने पे आ सकती है और इंसानों को मार सकती है। तो थोड़ा ध्यान से, इसमें जान का जोखिम भी है, वो तो तुम्हारे ऊपर है। जब वो MEGALODON मिल जाए तो मुझे बुला लेना, मैं सीरम निकाल दूंगा। हो, लेकिन मुझे नहीं लगता ये बेवकूफ इंसान सीरम ले पाएगा, उल्टा MEGALODON इसे खा लेगी। क्योंकि मैंने सुना है पूरे के पूरे इस यूनिवर्स में, इस पूरे समंदर में जहाँ जहाँ पानी है वहाँ पे बस एक MEGALODON है, वो भी लाखों साल जीते हुए आ रही है। अगर इन लोगों ने उसे गुस्सा दिलाया और समंदर से बाहर निकाला, क्योंकि समंदर में एक ऐसा हिस्सा है जिसे अनंत समंदर कहा जाता है, उसकी गहराई इतनी है कि वहाँ पे रोशनी क्या कोई नहीं आ सकता, इंसान तो वहाँ पे दूर दूर तक नहीं जा सकते। तो अगर वहाँ से MEGALODON बाहर आई तो सोच लेना क्या होगा, क्योंकि उस MEGALODON के बारे में कुछ कहानियां है कि वो पानी के अंदर रह सकती है और उसके साथ जमीन के ऊपर भी रह सकती है। पुराने जमाने में एक बार वो MEGALODON बाहर आई थी, तब इंसानों की जाने गई थी, वो भी लाखों तादाद में। तो मुझे नहीं लगता ये नमूने उस मेगलोड्रियन को ढूंढ भी पाएंगे, मारने की दूर की बात है। लेकिन ऐसा भी वो कर पाए तो मेरे हिसाब से वो मेगलोड्रियन इनको मार देगी। बस उसे गुस्सा नहीं आना चाहिए और वो समंदर के तट के पास नहीं आनी चाहिए, नहीं तो मैं तो क्या, कोई भी यहाँ पे इंसानों को नहीं बचा पाएगा।
अरे बहुत बहुत डर लग रहा है, मैं कैसे आऊँ?
तुम अगर नहीं आना चाहते तो मत आओ, लेकिन लाखों डॉलर्स तुम्हें नहीं मिलेंगे, मुझे ही मिलेंगे।
अरे ओके ओके आ रहा हूँ।
मैंने उसी सिचुएशन के लिए एक सबसे खतरनाक सबमरीन मंगवाई है।
चलते हैं, मैं कहाँ पे फंस गया? ये सेफ तो है,
तुम्हें पता भी है इसे गवर्नमेंट से परमिशन नहीं मिली थी, इसे बहुत अंदर जाने के लिए बनाया गया है। वो जो मेगलोड्रियन है जहाँ पे रहती है, हम उससे भी नीचे जा सकते हैं। बस तुम शांत रहो, बस नजारे का मजा उठाओ।
लेकिन बॉस डर लग रहा है। हम लोगों ने इतनी बड़ी मछली का कभी शिकार नहीं किया है, क्या ये सही रहेगा?
तुम थोड़ी देर के लिए चुप हो जाओ। लाखों डॉलर्स कमाने के लिए इतना तो करना पड़ता है। अब हम सतह के बहुत नीचे जा रहे हैं, हम सब अंदर के आखिरी कोने पे आ चुके हैं। क्या तुम तैयार हो?
लेकिन बॉस मेगलोड्रियन को ढूंढेंगे कैसे? वो हमें मिलेगी कैसे?
तुम थोड़ा सब्र करो, मैंने लाया है न्यूक्लियर बॉम्ब।
क्या कहा बॉस? Nuclear bomb?
तुम अंदर ही रहो, हम सतह के अंदर आ चुके हैं।
बॉस मैं भी आपकी हेल्प कर रहा हूँ।
जल्दी करो, यहाँ से न्यूक्लियर बॉम्ब निकालो।
ये क्या बॉस, ये तो न्यूक्लियर मिसाइल है।
सही कहा, मैंने मिलिट्री से चुराया है। चलो अब इसे मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। चालू हो गया, चलो निकलो अब यहाँ से।
बॉस मैं तो पहले ही भाग गया हूँ।
अब यहाँ पे होगा बहुत बड़ा ब्लास्ट और मेगलोड्रियन खुद ब खुद मर जाएगी। हा, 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 हा। बहुत बढ़िया, फट गया। अब तो मेगलोड्रियन मर ही जाएगी।
ब ब ब ब बॉस साइड में देखो।
क्या कहा? ये इतना बड़ा जहाज कहाँ से आ गया?
बॉस वो जहाज नहीं है।
तो क्या है ये? ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। ये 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 तो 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 तो, तो मेगलोड्रियन है।
बॉस भागो।
तुम लोगों ने मुझे आजाद कर दिया, शुक्रिया। मैं इस पूरे मल्टीवर्स का सबसे ताकतवर और बड़ा जीव मेगलोड्रियन।
ब ब बॉस ये, ये, ये क्या कर दिया हम लोगों ने?
नहीं,
ये क्या बॉस को इसने कच्चा चबा दिया, आप क्या होगा?
अब होगी तबाही। इंसान लाखों साल पहले मुझे कैद किया था ना, तो मैं आजाद हो गया हूँ।
ये कहानी सच है।
यही होता है जब इंसान अपनी हद से ज्यादा अपने आप को ताकतवर समझने लगता है, तो ऐसा ही कुछ होता है। लो, जिस बला को बहुत साल पहले कैद किया गया था उसे ही आज इन बेवकूफ इंसानों ने आजाद कर दिया। कैसे इसका सीरम निकालोगे और कैसे इसको मारोगे, ये तो इम्पॉसिबल है। लेकिन इस सीरम के चक्कर में पूरी धरती मुश्किल में पड़ गई। क्या होगा इस शहर का पता नहीं।
माइक टेस्टिंग, माइक टेस्टिंग, कोई है वहाँ पे?
एवेंजर एवेंजर, मैं उस बिल्डिंग में पहुंच गया हूँ जहाँ पे न्यूक्लियर बॉम्ब की तस्करी हो रही है।
franklin तुम पहुंच गए।
टोनी स्टार्क कहाँ पे चले गए थे?
franklin पता नहीं अचानक से सायरन बजने लगा, लगता है कुछ गड़बड़ है, लेकिन तुम ये मामला निपटाओ जल्दी। कहाँ पे है वो बेलास गैंग? उनसे वो न्यूक्लियर बॉम्ब छीन लो।
हाँ मैं उनके कंपाउंड में पहुंच चुका हूँ, मेरे हिसाब से ऊपर की साइड है। अब मुझे अपनी वेपन्स निकालनी ही पड़ेगी, इनको तो आज मैं भून देने वाला हूँ। मेरे हिसाब से ये लोग है। शिट, ये तो मासूम लोग है, ऊपर जाना पड़ेगा। ये रहे ये लोग, मिल गए।
franklin जल्दी इन लोगों को खत्म करो और निकलो, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है।
अरे लेकिन ये बैलेंस गैंग इंपॉर्टेंट है ना, कितने दिनों से शहर में न्यूक्लियर बॉम्ब्स की तस्करी कर रही है लोग, इनको निपटाना होगा।
वो तो सही है, लेकिन तुम जहाँ पे हो वहां से थोड़ा पीछे तो देखो।
ओह my God shooter भाई थोड़ा पीछे तो देखो।
क्या कहा पीछे, मतलब कहाँ पे?
और इस समंदर के पास।
shinchan और चॉप, तुम लोग तो स्कूल में थे, टोनी स्टार्क के पास क्यों पहुंच गए?
और इस स्कूल में छुट्टी जाहिर की है।
और मेरे स्कूल में भी छुट्टी जाहिर है।
लेकिन किस चीज के लिए? हैप्पी न्यू ईयर तो हो ही गया ना।
franklin बिल्डिंग के टॉप पे ऊपर चढ़ के देखो।
अरे यार क्या चढ़ के देखो, ओ तेरे की। आ, टोनी स्टार्क ये क्या चीज है? ये कोई पहाड़ है क्या जो जमीन के अंदर से निकला हुआ है?
franklin वो एक शार्क है।
क्या कहा? ए, आ, ये एक शार्क है।
franklin मैंने अभी भी सैटेलाइट से पता लगाया है, वहाँ पे कुछ लोग थे जो कि गॉड वेल को यानी वेल्स को मार के उनका सीरम का तस्करी कर रहे थे, और वही लोग अनंत समंदर में जाके एक न्यूक्लियर ब्लास्ट करते हैं। वो बेलास गैंग थी।
क्या कहा बेलहस गैंग? तो अब क्या करे?
जाके देखो वो तुमसे रुकता है या नहीं।
मैं मैं इसे रोकूं? शूटर भाई हीरो कौन है?
अरे भाई तो सुपर हीरो कौन है, ग्रीन लैंटर्न कौन है?
आ, मैं ही हूँ। Okay guys, it's time to hero time, let's go. Finally मैं अपनी पूरी ताकत के साथ आ रहा हूँ। मुझे नहीं पता ये क्या चीज है, लेकिन ये मेरे शहर के लिए खतरा है, तो franklin the power lantern इसे जरूर रोकेगा।
franklin थोड़ा बच के, ये धीरे धीरे करके शहर की तरफ बढ़ रहा है।
क्या कहा? धीरे धीरे, मतलब समझ में नहीं आया है।
मेरे हिसाब से इसका साइज बहुत ही बड़ा है,
तुमने कहा बहुत बड़ा। अरे ये बहुत बड़ा नहीं है, बहुत विशाल है। ये पूरे के पूरे शहर से भी बड़ा है।
इसीलिए तुम्हें शहर पे आने से पहले इसे रोकना होगा।
कैसे?
मुझे नहीं पता, लेकिन रोको इससे।
हाँ, तू तो अब गया, ये ले। Ouch ouch ouch.
ओ, तुम हो क्या? तुम इस दुनिया के रखवाले रखते हो।
Wait a second, बोलने वाला शार्क।
मैं हूँ एक मेगलोड्रियन, लाखों साल से मैं इस अर्थ के ऊपर जी रहा हूँ। मुझे कैद किया गया था, लेकिन आज मैं आजाद हूँ और बस इंसानों को मारने वाला हूँ।
तुमने कहा इंसानों को मारने वाला हूँ, ये ले, तू तो गया। वेट, ये हिला तक नहीं, इसको खरोच भी नहीं आई है।
franklin ये प्राचीन जमाने का मेगलोड्रियन शार्क है, एक शापित शार्क।
क्या कहा? एक शापित शार्क?
सही कहा, ये हमारे शहर का नहीं है, ये जमीन के अंदर रहता था और धीरे धीरे समंदर में पलने लगा, और उसके बाद इंसानों ने उसके ऊपर अत्याचार किया, तो इसने अपनी ताकत बढ़ाने के लिए बुरी शक्तियों का साथ दिया, और अब देखो इसकी हालत क्या हो गई है।
मतलब मैंने वो MEGALODON की कहानी सुनी थी बचपन में, वो सही थी। एक जमाने में एक बड़ी शार्क इंसानों के बस्ती में आई थी और पूरी बस्ती उसने एक ही बाइट में चबा के निगल ली थी।
ओह my God, ये कहानी तो मैंने कल सुनी थी, ये सच है।
सही कहा, ये सच है shinchan.
हाँ franklin, ये सही है, तुम्हारे सामने है।
आ, मैं देखता हूँ इसे कोई ना कोई रास्ता जरूर होगा इसे रोकने का। वेट अ सेकेंड, लेकिन यार ये इतना बड़ा है कि मैं इसे रोक नहीं सकता। वेट, ये नहीं हो सकता। अरे इसके पास तो आर्मर है।
मेरे हिसाब से ये एक हाईटेक मेगलोडियन शार्क है।
क्या कहा, हाईटेक मेगलोडियन शार्क?
मैंने कहा तुम मुझे नहीं रोक सकते।
मैंने भी कहा तुम हमारे शहर में नहीं आ सकते। ये ले, आउच आउच, क्या ये क्या हो रहा है? मेरी हड्डियां।
ये वाइब्रेनियम से बना हुआ आर्मर है, तुम मुझे नहीं हरा सकते। तुम्हारी दुनिया के लोगों ने समंदर को तंग करके रखा है, मछलियां मारी है, इतने सारे मछलियों की प्रजाति खत्म की है। इसका बदला तो तुम्हें चुकाना होगा। और वैसे भी मैं इंसानों को मार के अच्छा ही काम कर रहा हूँ।
मेगलोड्रियन, तुम ऐसा नहीं कर सकते।
तुम मुझे रोक सको तो रोक लो।
ये ले, मैं इसे रोक भी नहीं पा रहा हूँ। ये ले ये ले ये ले ये ले। वेट अ सेकेंड, अब बहुत हो गया। अल्टीमेट पावर पंच। बाप रे बाप, इसका आर्मर कितना बड़ा है। ये ले, आउच आउच आउच। ये क्या, मैं ये कहाँ पे आ गया? क्या तुम्हारे पास जादू भी है?
सही कहा, मैं थोड़ा बहुत जादू भी जानता हूँ, टेलीपोर्टेशन कहते हैं इसे।
franklin थोड़ा बच के रहना, मुझे नहीं पता तुम इसे रोक पाओगे या नहीं, लेकिन मेरे पास एक आइडिया है। जल्दी आओ मेंशन के ऊपर।
अरे जल्दी आओ franklin भैया, हमारे पास समय नहीं है। तुझे तो मैं बाद में देख लूंगा मेगलोड्रियन। ये क्या हो गया? ये कहाँ पे चला गया? अभी तो यहीं पे तो था मेगलोड्रियन।
ऊपर देखो,
ये क्या हो रहा है? ये पानी के ऊपर कैसे आ सकता है?
पानी से जाने में टाइम लगेगा। अब मेरी स्पीड और बढ़ गई है, अब इंसान बहुत जल्दी मरेंगे।
टोनी स्टार्क, तुमने इसे देखा?
सही कहा franklin, मैंने देखा इसकी हाइट और इसके पास तो जादुई शक्तियां भी है।
और इसका पूरा शरीर एक आर्मर से ढका हुआ है। इसकी फेंस देखो कितनी बड़ी है।
अरे बाप रे बाप, अगर ये मेरी पालतू शार्क होती तो मैं इसको बहुत खाना खिलाता।
shinchan, हाँ सही कहा। तुम लोगों को मजाक सूझ रहा है। ये कितनी बड़ी है, मैं इसके पास जाने में भी मुझे बहुत समय लग रहा है। इसकी आंखों में वार करता हूँ। ये ले।
तुम्हें क्या लग रहा है तुम मुझे इससे मार पाओगे?
वेट अ सेकेंड, इसकी दांत देखो, इसके दांत बस कितने बड़े हैं। ये नहीं हो सकता। वेट करता हूँ, मेरे पास एक आइडिया है। मैं इसके मुंह के अंदर हूँ। ओ तेरे की, इसके मुंह के अंदर अगर मैं ब्लास्ट कर दूं तो ये सच्ची में फट जाएगा। मुंह ही नहीं रहेगा तो ये क्या ही जिंदा बचेगा। Ultimate Franklin the power lantern. क्या कुछ नहीं हो रहा है।
तुम अब मरोगे। मेरे मुंह में क्या कर रहे हो? मैं बहुत धीरे धीरे इंसानों की तरफ बढ़ रहा हूँ, कोई मुझे नहीं रोक सकता। हा हा हा।
सही कहा, लेकिन तुम्हें रोकने के लिए हमें पूरा जी जान लगाना पड़े तो भी चलेगा। ये बलस गैंग यार क्या ही करती रहती है। टोनी आ रहा हूँ मैं। ये तो सीधा सिटी की तरफ बढ़ रही है। हमें शहर को बचाने के लिए कुछ ना कुछ करना होगा। आउच आउच, ये क्या हो रहा है? इसको मारने के लिए मैंने अपनी बहुत सारी एनर्जी वेस्ट कर दी है। अब हमें भागते हुए जाना पड़ेगा मैंशन के ऊपर। चलो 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 चलो। यार गाइस ये कितना बड़ा है, मुझे यहाँ से भी इसको देखने में बहुत तकलीफ हो रही है। गर्दन ऊपर करके देखना पड़ रहा है। हमारे पास ज्यादा समय नहीं है। अगर ये शहर में बढ़ रहा है, वेट, ये बहुत नजदीक है शहर के, कुछ ना कुछ करना होगा। टोनी मैं आ गया हूँ।
ये क्या, यहाँ पे तो सारे के सारे हीरोज आ गए हैं। शूटर भाई आप बहुत लेट हो, इतने बुरे सुपर हीरो कैसे हो?
अरे वही तो, सुपर हीरो को मुसीबत के समय बहुत ही जल्दी पहुंचना पड़ता है।
मैं तो बहुत जल्दी आना चाहता था, लेकिन पता नहीं मेरी एनर्जी को क्या हो गया है।
मैं तुम्हें समझाता हूँ, तुम्हारी एनर्जी इसलिए कम हुई है क्योंकि तुम मुझसे कांटेक्ट कर चुके हो, तुमने उसको छुआ है। तुम्हें पता है इस मेगलोड्रियन का हमारे लैंटर्न ग्रंथ के अंदर भी एक किस्सा है।
तुम्हारा मतलब है इस मेगलोड्रियन के साथ लैंटर्न्स भी लड़े हुए हैं?
सही कहा, लैंटर्न ग्रंथ में इस मेगलोड्रियन के बारे में ऐसा जिक्र है कि एक बार शहर के अंदर या छोटे से गांव के अंदर एक बहुत बड़ा मछली जैसा monster आया था, लेकिन ग्रीन लैंटर्न ने अपनी असीम शक्तियों के साथ उसे वहां पे कैद कर दिया।
सही कहा franklin, हमारे भी पुराने ग्रंथ में ऐसा ही कुछ उल्लेख है। अब क्या करें, इसे कैसे हराएं?
तुमने तो मुझे बुलाया, तुम्हारे पास कोई ना कोई रास्ता होगा, प्लीज जल्दी करो, लाखों लोगों की जान खतरे में है।
franklin, हम लोग कुछ नहीं कर सकते।
कुछ नहीं कर सकते मतलब? ओ शूटर भाई, हम कुछ नहीं कर सकते।
और इसकी ताकत तो इतनी है, एवेंजर्स भी किसी काम की नहीं है इसके सामने।
मतलब तुम लोग हार मानने के लिए बोल रहे हो?
franklin, सच्ची में हम इसका सामना नहीं कर सकते। हमारे पास ऐसी टेक्नोलॉजी और ऐसे हीरोज नहीं है कि इतने बड़े दानव से लड़ सके।
आ, यार तुम लोगों ने ये बताने के लिए मुझे यहाँ पे बुलाया कि हम लोग कुछ नहीं कर सकते, इससे अच्छा तो मैं वहाँ पे उससे लड़ते हुए मर जाऊं।
और क्या मिलेगा लड़ते हुए मर जाओ, तुम्हारे मरने के बाद ऐसे भी ये दुनिया खत्म हो जाएगी।
लेकिन ये आजाद कैसे हुआ?
ये सब कुछ बेलास गैंग की वजह से हुआ है। वो लोग सीरम के पीछे इतना पागल थे कि उन्होंने ब्लू वेल को मारा, बहुत सारे ब्लू वेल्स को मारा, लेकिन उन्हें वो सीरम नहीं मिला जिससे इंसानियत की बुद्धिमत्ता बढ़ती है। लेकिन वो सीरम लाखों वेलों में एक वेल के अंदर होता है, वो भी नेचुरली, और उसकी कीमत लाखों डॉलर्स में है। और किसी ने तो मुझे लगता है उनको बताया है समंदर के अंदर एक मेगलोड्रियन कैद है, अगर उसे आजाद कर दो तो उसके अंदर बहुत सारा सीरम है और शहर का अरबपति बन सकता है। इसीलिए बेलस गैंग के लीडर ने वहाँ पे न्यूक्लियर बॉम्ब ब्लास्ट कर दिया और उसके बाद ये मेगलोड्रियन आजाद हो गई।
इसी चीज के लिए वो लोग न्यूक्लियर बॉम्ब की तस्करी कर रहे थे, लेकिन अब मैंने उनको पूरी तरीके से निपटा दिया है। लेकिन अब क्या करें, शहर में वो monster घूम रहा है।
franklin, कुछ ना कुछ करना होगा।
क्या करे? वेट अ सेकेंड, तुम्हारे लैंटर्न ग्रंथ में और तुम्हारे ग्रंथ में या हमारे पुराने ग्रंथ में कोई ना कोई जिक्र होना चाहिए कि उसे रोकने के लिए कोई ना कोई रखवाला जरूर आया होगा। भले वो उसमें नाकामयाब हुआ होगा, लेकिन वो आया तो होगा। भले तुम्हारे लैंटर्न ग्रंथ में लैंटर्न्स ने उसे रोका, तुम्हें किसी ना किसी ने हेल्प तो की होगी, क्योंकि मैं भी लैंटर्न हूँ, लेकिन मैं उसे रोक नहीं पा रहा हूँ।
हाँ, ये हो सकता है, मुझे रिसर्च करनी होगी। स्पाइडरमैन, हटो वहां से।
अल्ले यार, मैं तो यहीं पे खला लेता हूँ हलबाल, ठीक है अतला हूँ, तुम लो अपनी एक्सपेरिमेंटल कोशिश शुरू करो।
shinchan वैसे यार वहाँ पे सौ वेल्स को मारा गया था, ये कितनी बुरी बात है ना।
अरे वही तो, इसी की वजह से ये मेगलोड्रियन शार्क हमें मारने के लिए आ रही है चोप, क्योंकि हम लोग बहुत बड़े तादाद में मछलियों का शिकार करते हैं।
यार ये दोनों तो छोटे बच्चे, लेकिन इनका कन्वर्सेशन बड़े जैसा लग रहा है। तुम लोग चुप हो जाओ यार, जो भी है हम लोग इसका सामना कर लेंगे। ये सब कुछ एक मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से आया हुआ प्रलय है, लेकिन इस प्रलय को हम लोग रोक के रहेंगे। क्या बोलते हो टोनी स्टार्क?
सही कहा franklin.
मेरी बात सुनो शूटर, मुझे मिल गया, वो चीज मिल गई। सही कहा, हमारे लैंटर्न ग्रंथ में और पुराने प्राचीन ग्रंथ में ऐसा लिखा गया है कि एक रखवाला था जिसने इंसानियत को मदद की थी उस मेगलोडियन शार्क को कैद करने में, लेकिन उसमें यह भी जिक्र है कि उसके बाद उस रखवाले को किसी ने नहीं देखा।
लेकिन तुम्हें क्या लगता है वो रखवाला कौन हो सकता है? उसमें उसकी शक्ल और नाम के बारे में कुछ लिखा हुआ है?
इतना तो नहीं लिखा हुआ, लेकिन इतना लिखा है कि वो एक बड़ा बंदर था।
क्या कहा, बड़ा बंदर? shinchan!
ओ तेरे की चॉप।
अरे हाँ, मेरा दोस्त जो कि हाल ही में बना है, king kong.
अबे बेवकूफ, मैं तो godzilla बोल रहा था। godzilla और बंदर में फर्क है?
बेवकूफ हीरो, तुझे तो हीरो होना ही नहीं चाहिए था। godzilla और बंदर दोनों अलग अलग है।
आ, मुझे तो लगा godzilla ही बंदर है और बंदर से ही godzilla बना है। सॉरी, ठीक है। king kong, तेरा दोस्त king kong कब बना?
अरे ये king kong है ना, ये हेलो अर्थ से आया है।
हेलो अर्थ, ये क्या चीज है?
आ, तुम्हें नहीं पता, हेलो अर्थ, अर्थ के नीचे भी एक अर्थ है जहाँ पे जाना इंसानों के लिए मना है, और लेकिन हेलो इंसान यहाँ पे आ सकते हैं। तो मेरे हिसाब से वहीं पे वो बंदर रहा करता है जंगलों में, वहाँ पे अजीबोगरीब क्रीचर है।
मुझे नहीं पता था हेलो अर्थ नाम की चीज भी होती है। वो ठीक है, अब वो तेरा दोस्त कहाँ पे मिलेगा?
अरे हर बार मेरे दोस्त को क्यों बीच में लाते हो?
चौहब तो दोस्त ही ऐसे बनाता है जो कि हमारी हेल्प कर सके। प्लीज तुम बताओगे वो कहाँ पे है?
अरे हाँ ठीक है, मेरे साथ चलो, king kong से मिलवाता हूँ मेरा प्यारा दोस्त।
अरे चलो जल्दी, वो monster शहर में बढ़ रहा है।
जल्दी करो। टोनी तुम्हारे पास कोई कार है?
ओके मैं भेज रहा हूँ जर्विस।
ओके आपकी कार आ गई है।
तेरी कार आई या ना आए, लेकिन मेरे हिसाब से ये लाखों लोगों को पूरी तरीके से कुचल देगा और ये हवा में भी उड़ता है। ये तो बहुत नजदीक पहुंच रहा है शहर के। कार कहाँ पे है?
ओ तेरे की franklin भैया, ये देखो, ये रही कार।
हम लोग बैठ गए हैं,
चलो चलते हैं। वेट ए सेकेंड, मुझे तो ले लो नमूनो। लेकिन यार ये कितनी घटिया कार है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। शिट,
ओ my God, ये क्या देख लिया मैंने?
ओ तेरे की इतनी बड़ी मछली, मेरे को अभी शार्क से बहुत डर लग रहा है।
ये शार्क नहीं है, ये मेगलोड्रियन है और इसकी एज पता है कितनी है? लाखों करोड़ों साल से ये जिंदा है धरती के नीचे, और इसने तो काली जादू और लगता है एलियन से भी हाथ मिला लिया है। इसके साथ हाईटेक कवच भी जुड़े हुए हैं।
क्या कहा, एक सोल्जर मेगलोड्रियन शार्क?
हाँ चॉप ऐसे भी बोल सकता है। जल्दी मुझे पता कहाँ पे जाना है, मैं लेके जा रहा हूँ।
ओके काम करो, माउंट चिलियाड के जंगलों में ले लो, क्योंकि यार मैंने उसे वहीं पे छुपाया है।
चॉप ऐसी हरकतें मत किया कर यार, इतने बड़े बड़े क्रीचर से दोस्ती मत किया कर।
अरे यार अभी वही दोस्त तुम्हारी हेल्प कर रहा है शूटर भाई।
सॉरी, तू तो गुस्सा हो गया। ठीक है ठीक है ठीक है, लेकिन बताया कर, ठीक है?
ओके आगे से बताऊंगा।
अब तो आएगा मजा, चलो king kong के साथ चलते हैं, रास्ते में केले ले लेना।
लेकिन क्यों?
और हाँ, केले नहीं लेते हो ना तो उसके पास जो भी आता है वो उसको निगल जाता है।
अबे ये पहले क्यों नहीं बताएगा? मतलब वो एक जानवर है।
हाँ वो जानवर ही है मेरे जैसा।
अरे वैसा नहीं, वो एक monster है बेवकूफ, वो केले की वजह से तेरे से बात करता है।
ओ भाई साहब ऐसी बात है क्या? मैंने पहली बार नोटिस किया है।
अब तो यार हम लोग बुरे फंसे, चलो केले लेके चलते हैं, let's go.
Oh my God, मैं शहर के कितने नजदीक आ गया हूँ, लेकिन मैं आजाद हूँ इसलिए नहीं, मैं आजाद इसलिए हुआ हूँ उस king kong को खत्म कर सको। लाखों साल पहले उसने इंसानों की मदद की थी मुझे कैद करने में, लेकिन अब मैंने अपने आप को बहुत स्ट्रांग और बहुत ताकतवर बना लिया है। अब बस वो मेरे सामने आ जाए, वो यहीं पे है, यहीं पे है वो। हा, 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 आ जाओ कॉन्ग, आ जाओ।
चॉप मुझे एक बात बताएगा, सच्ची में कॉन्ग है ना? ये झूठ बोल रहा है मेरे से, क्योंकि हमारे पास ज्यादा समय नहीं है। वो बड़ा सा शार्क, MEGALODON शार्क शहर में पहुंचता ही होगा, क्योंकि तू मुझसे कब से यहीं से वही घुमा रहा है, लेकिन मुझे मिल नहीं रहा वो तेरा कॉन्ग।
और यार वो यहीं पे थोड़ी रहता है, वो घूमता रहता है।
अरे यार प्लीज शूटर भाई, इसके ऊपर भरोसा तो रखो।
मुझे नहीं भरोसा।
अरे यार प्लीज रखो, यहीं पे मिलेगा, रुक जाओ यहाँ पे।
लेकिन यहाँ पे तो बहुत सारे लोग हैं।
अरे यार वो तो उसी की तलाश में आए हैं, प्लीज इन लोगों को भगा दो।
क्या कहा? ये लोग भी इसी की तलाश में आए कॉन्ग के?
ओ franklin भैया, इसीलिए कॉन्ग यहाँ पे नहीं आता है।
आप इनको भगाओ प्लीज।
ऐसी बात है, ठीक है भगाता हूँ।
ओए बच्चे, तू भी यहाँ पे कॉन्ग से मिलने आया है? इस पिस्तौल से कॉन्ग को क्या मारेगा तू?
मैं तुझे मारूंगा, भाग यहाँ से।
आ, कि, कि, क्या कहा? अरे भागो, ए भाग यहाँ से। ये क्या, ये तो लुटेरा है।
जल्दी भागो यहाँ से, निकलो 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 निकलो।
अरे भाग रहा हूँ, पानी से ही भागूंगा।
अरे बाप रे बाप, शुक्रिया शूटर भाई।
हाँ चलो सारा मामला साफ हो गया, आ जाओ shinchan चॉप। वैसे भी ये लोग यहाँ पे पार्टी कर रहे थे। वेट, ये क्या चीज है?
अरे यार मछलियाँ, मुझे मछलियों से डर है।
अबे यार ये लोगों ने मछलियाँ मारी यहाँ पे, कितने नमूने लोग हैं यार। हाँ, इनका सारा चीज मैं तोड़ दूंगा। ये ले ये ले ये ले।
अरे कंट्रोल करो शूटर भाई, चलो यहाँ पे केले रखो।
ओ तेरी की चॉप, इतने सारे फ्रूट, यहाँ पे बस केले ही केले हैं।
और उसके साथ उसको मैंने फल भी लाए हैं, ज्यादा महंगे नहीं है, बस दस हजार डॉलर के लाए हैं।
अरे क्या कहा, दस हजार डॉलर और इसका बिल?
और क्या, आपसे क्रेडिट कार्ड से निकाल लिए।
अरे मेरा क्रेडिट कार्ड। अबे यार ये पैंट तो अलग पहनी है, ये वाला सूट अलग है। शिट चॉप, तेरी ऐसी की तैसी नमूने। क्या वो आएगा?
अरे जरूर आएगा, देखो अभी आता ही होगा।
ओ my God, आपके पीछे देखो शूटर भाई।
क्या कहा? आ, ये, ये क्या है? ये ये ये, ये कौन है?
यही है कौन?
अरे बाप रे बाप, भागो भागो भागो।
अरे वाह बहुत बढ़िया, ये क्या चॉप, तूने मेरे लिए और केले लाए?
अरे वही तो कॉन्ग, ये ले मेरे दोस्त।
अब यहाँ पे मैं बैठ के खाऊंगा केले।
अबे यार ये ऐसा कैसे बैठा है और केले कैसे खाएगा?
ये कौन है चोमू, यहाँ पे क्या कर रहा है?
क्या कहा तुमने? मैं franklin हूँ।
मैं बात करता हूँ यार शूटर भाई, शांत हो जाओ, नहीं तो ये आपको खा लेगा।
पागल लगता है क्या? ये मुझे खा ले लेगा? मैं क्या तुम्हें कमजोर लगता हूँ चॉप?
अरे शूटर भाई चुप हो जाओ, अपना मुंह बंद रखो, काम निकलवाना है ना नहीं निकलवाना।
आ, सॉरी सॉरी सॉरी, बात कर जल्दी चॉप।
ओके कॉन्ग, एक प्रॉब्लम आई है यार।
ये क्या प्रॉब्लम? मेरे दोस्त को तुमने मुझे बहुत केले दिए हैं, बोलो मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ?
अरे एक मेगलोड्रियन शार्क, वो हमें खत्म करने वाली है पूरी इंसानियत को। मुझे लगता है तुम उसे रोक सकते हो।
इसे लगता है नहीं, तुम ही हो वो रखवाले, एक बहुत बड़ा बंदर जिसने मेगलोड्रियन को बहुत साल पहले रोका था और आज भी रोकोगे। प्लीज हमारी हेल्प करो।
मैं नहीं करूंगा, मुझे पता है मेगलोड्रियन आ गई है, मैं उसे जानता हूँ। मैंने बहुत साल पहले उससे लड़ाई की थी, लेकिन पता है मैं उसमें हार गया था। वो तो अच्छी बात है कि ग्रीन लैंटर्न ने अपनी ताकत की मदद से उसे कैद कर दिया।
लेकिन।